वीडियो में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है ए आर रहमान सैफी और आज हम मौजूद हैं दिल्ली के ओखला में कालिंदी कुंज रोड तीन नंबर के करीब। ये शाहीन एकेडमी आप जो देख रहे हैं, ये एक खुशनुमा पल है इतिहास में, इसको याद भी किया जाएगा। दरअसल हम आपको बता दें कि इसकी वजह ये है कि शाहीन एकेडमी एजुकेशन को लेकर के बहुत ज़्यादा सीरियस है, जिसके चलते आज शाहीन एकेडमी का यहाँ पे उद्घाटन हुआ है। और आज हम चलिए यहाँ के जितने भी अलग अलग इदारों के जो ज़िम्मेदार हैं वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं, हम उनसे बात करने की पूरी कोशिश करते हैं और ये भी जानेंगे कि एजुकेशन को लेकर के आगे की और क्या तैयारियाँ हैं। सर देखिए, हमारे बीच अब्दुल कदीर जी हैं जिनको किसी भी परिचय की ज़रूरत नहीं है। तो हमारा आपसे सर एक सीधा सवाल ये है कि क्या शाहीन एकेडमी गली गली गांव-गांव जाकर के काम करेगी या कर रही है?
देखिए, हम यकीनन घर घर तक ये मैसेज पहुंचाना चाह रहे हैं, कोई बेटा बेटी जो है तालीम से दूर ना रहे और गुर्बत जो है तालीम में रुकावट न बने, पैसा तालीम में रुकावट न बने, उस कॉन्सेप्ट को मुख्तलिफ़ अंदाज में हम घर घर पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, बाज़ जगहें ऐसी हैं, कुछ गांव ऐसे हैं, बहुत सारे ऐसे नॉर्थ में आपने शुरू किया है, शाहीन अकेडमी आकर के काम कर रही है, आ, तो क्या जो ज़रूरतमंद लोग हैं क्या उन तक पहुंचाने की भी पूरी कोशिश की जा रही है एक तरह से?
देखिए, अभी हमारा टारगेट है पाँच हज़ार ऐसे बच्चों को जो तेरह साल से अठारह साल के दरमियान में हैं और कभी स्कूल नहीं गए या किसी वजह से ड्रॉप आउट हो गए या मदरसा छोड़ दिए हैं या हिफ्ज़ कर लिए हैं या आलिमियत मुकम्मल कर लिए हैं, ऐसे लोगों को लेकर मुल्क भर के अस्सी सेंटर जो तकरीबन अस्सी सेंटर हैं, मदरसा प्लस के नाम से जो नया प्रोग्राम हमारा शुरू हुआ है उसमें रख कर उनको हंड्रेड परसेंट तक रियायत देते हुए आ, उनको तालीम से जोड़ेंगे और उनको ऐसे बच्चों की दीनी तरबियत भी करेंगे, उनको ज़रूर दीनी तालीम से वाकिफ़ कराते हुए टेंथ पास कराएंगे। ये हंड्रेड परसेंट फ्री रहेगा। तरीक़ाकार यह है कि मदरसे वाले मदरसे वाले रहने खाने का इंतज़ाम करते हैं, ज़ाहिर है अवामी तआवुन से होता है, और शाहीन वहाँ पर टीचर्स का इंतज़ाम करता है, टीचर्स की सैलरी का इंतज़ाम करता है, अवामी तआवुन से ये काम होता है और इसको हम आम करना चाहते हैं। मुल्क भर के सत्ताईस हज़ार मदरसों में से पाँच हज़ार मदरसों में भी ये काम हो जाए तो मुल्क के ज़रूरतमंद फिफ्टीन परसेंट ऐसे मुस्तहिक बच्चों का, का मसला हल हो सकता है।
सर, एक आखिरी क्वेश्चन हमारा और है कि नॉर्थ में आखिर ऐसे क्या ज़रूरत पेश आ गई कि शाहीन अकेडमी पे यहाँ पे आना पड़ा इस क्वेश्चन आना पड़ा?
देखिए, जहाँ जहाँ हमारी बच्चे हैं, नस्ल है और उनकी इम्प्रूवमेंट की फ़िक्र हम सबको करना है। नॉर्थ इंडिया वाले साउथ इंडिया की फ़िक्र करते हैं। एक जिस्म है हमारा मुल्क, एक जिस्म है, एक जिस्म के एक हिस्से में तकलीफ़ हो तो उसको पूरा जिस्म महसूस करता है। तो हम एक दूसरे को समझना चाहिए। ऐसा नहीं है कि नॉर्थ इंडिया में हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है तालीमी तौर पर, साउथ इंडिया ही सब कुछ कर रहा है, ये बात गलत है, मैं इस बात को नहीं मानता। यहाँ पे अलबत्ता थोड़ा सा एक्शन लेने में देर होती है, तबसरे ज़्यादा करते हैं, एक दूसरे का नॉलेज ज़्यादा शेयर करते बैठते हैं। आ, तो उसके बजाय हम ये चाहते हैं कि एक एक स्टेप लें, एक कदम उठाएं, काम शुरू करें, भले एक बच्चे की मदद करें, पड़ोसी की मदद करें, रिश्तेदार के एक बच्चे की मदद करें। इस तरह से काम करने वालों को अल्लाह काम करने की मौके मुहैया करता है, मुयस्सर करता है, और जो तबसरे करते हैं वो ज़िंदगी भर तबसरे ही करते
बहुत सारे नौजवान हैं जो पढ़ना चाह रहे हैं लेकिन पढ़ नहीं पा रहे हैं, उन्हें एक अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा, उनके सरपरस्ती के लिए, उन पर हाथ, सर पे ऊपर हाथ रखने के लिए कोई नहीं है। उसके लिए क्या मैसेज है आज के नौजवानों के लिए?
हैं। पहले तो मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो तालीम को तरजीह दें, तमाम फजूलियात ख़त्म कर दें, तकरीबात और रसूमात, तमाम गैर शरई रसूमात। यकीनन वो नस्ल, वो कौम तरक्की नहीं कर सकती जो अपनी औलाद की तालीम से उसकी शादियों पर खर्च कर देती है और फजूलियात पर खर्च कर देती है। सारा सरमाया हमारा तालीम और तरबियत के साथ उनकी मईशत को ठीक करने, उनके लिए कारोबार के लिए लगाना चाहिए, कि फजूलियात ख़त्म करना चाहिए। अफसोस है बर्थडे के नाम पे दस दस बीस बीस हज़ार रुपये खर्च करते हैं और स्कूल में आकर ठहर जाते हैं कि हम गरीब हैं। ये रवैया बदल जाए और कम्युनिटी का कंट्रीब्यूशन शुरू हो जाए, कम्युनिटी का कंट्रीब्यूशन हो जाए। हम एक प्रोग्राम बनाए थे ये केयर के नाम से, community aid and response towards educational support, यानी एक मस्जिद का इलाका, मस्जिद और उसका इलाका, इलाके के लोग, मस्जिद वाले, मस्जिद के इलाके के कुछ लोग उस इलाके के बच्चे को चुनें, उसको लाएं और वहाँ पर मस्जिद के इलाके से कुछ चंदा जमा करें, थर्टी परसेंट जमा करें, सेवेंटी परसेंट स्कॉलरशिप शाहीन देगा। ये ऐलान करे थे पेंडेमिक के बाद दो सौ ऐसे बच्चे इंडिया भर से आए थे। इस किस्म के प्रोग्राम हो जाएं, कम्युनिटी का कंट्रीब्यूशन जब तक नहीं होता, मुझे लगता है ये मसला हल नहीं हो सकता।
जी,
आज की इस स्थिति में एजुकेशन क्यों ज़रूरी हो गई है?
आज इसलिए ज़रूरी है कि एजुकेशन का रास्ता ही किसी भी कौम के आगे बढ़ने का रास्ता है। और एजुकेशन का मतलब सिर्फ बी ए एम ए पास करना नहीं है। एजुकेशन का मतलब क्वालिटी एजुकेशन, प्रोफेशनल एजुकेशन। अगर आज जैसे कि हमारे एक साथी ने कहा कि अच्छा हलवाई भी बनना है तो आपके पास तालीम होनी चाहिए, अच्छा ड्राइवर बनना है तो आपके पास तालीम होनी चाहिए। तालीम का मकसद नौकरी हासिल करना नहीं है, तालीम का मकसद अपनी ज़िंदगी को, अपने हालात को, अपने समाज को, अपने माहौल को बेहतर बनाना है और अपने हुकूक के लिए लड़ने की सलाहियत पैदा करना है।
वो तालीम का क्या फ़ायदा जो तालीम हासिल करने के बाद भी लोग ठोकर खा रहे हैं, कोई जॉब नहीं मिल रही, नौकरी नहीं मिल रही, इसके ऊपर क्या कहेंगे?
मैंने पहले कह दिया कि तालीम नौकरी के लिए हरगिज़ नहीं लेनी चाहिए। बेवकूफ़ लोग हैं जो समझते हैं कि तालीम नौकरी के लिए बीए पास करके आपको सरकारी नौकरी मिलेगी, सरकारी नौकरियाँ नहीं है। आप, मैंने जैसा कहा कि आप कारोबारी अच्छे हो सकते हैं, आप अपने बाप का काम संभाल सकते हैं, अगर आपके वालिद पढ़ाई हैं तो आप उनके काम को चार चाँद लगा सकते हैं अगर आपने तालीम हासिल की है। अगर आप प्लम्बर हैं तो आप अपने काम को चार चाँद लगा सकते हैं। आप दुनिया भर में, आप कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में, दुबई में आप जा सकते हैं, क्योंकि ज़बरदस्त ज़रूरत है अगर आपके पास तालीम है। लेकिन अगर तालीम नहीं है तो आप कितने उम्दा प्लम्बर हो, कितने अच्छे मोटर मैकेनिक हो, आपका मुस्तकबिल नहीं है क्योंकि तालीम के बगैर। तो तालीम के साथ मुस्तकबिल है। नौकरी के लिए तालीम हासिल जो करते हैं वो लोग खसारे में रहते हैं, नुकसान में रहते हैं।
जी, मैं Faisal Kamal Falahi. I am working here as director of Shaheen Academy Delhi.
Shaheen का यहाँ पे मकसद क्या है नॉर्थ में ज़्यादा काम करने का?
देखिए, नॉर्थ में शाहीन एकेडमी का मकसद ये है कि ऐसी बच्चियाँ जिनको अपना ओन कल्चर नहीं मिल पा रहा है इंस्टीट्यूट्स में, है ना, या कोचिंग को जिन्होंने बिजनेस का रूप दे दिया है, है ना, उनको ख़त्म करने का इरादा है। हमारे जो शाहीन का सिस्टम है यहाँ पर वो कोचिंग कल्चर नहीं है, नंबर एक चीज़। क्या डिफरेंसेस है मैं अभी क्लियर करूँगा इसको। कोचिंग में जिस तरह से मल्टीपल बैचेस चलते हैं, मॉर्निंग, नून, इवनिंग, नाइट, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर सिंगल एक बैच रन होता है थ्रू आउट ऑफ the year, पूरे साल वो सिंगल एक बैच रहेगा और उसकी टाइमिंग होती है सुबह नौ से लेकर शाम के छः बजे तक।
अच्छा, आगे की क्या तैयारी है?
आगे इन द सेंस क्या कहना चाहते हैं आप?
जैसे शाहीन एकेडमी अभी तो साउथ में और नॉर्थ में, उसके बाद ऑल इंडिया के लिए और क्या प्लानिंग कर रहा है, क्या तैयारी कर रहा है एजुकेशन को लेकर?
हमारी प्लानिंग ये है कि नॉर्थ में एक शाहकार शाहीन की बुनियाद रखी जाए, है ना, कि नॉर्थ के बच्चों को इतना लंबा सफर करके साउथ के शाहीन में जाने की जरूरत नहीं हो, हम वो क्वालिटीज यहाँ पर प्रोवाइड कर दें नॉर्थ में, तो हमारी बच्चियां नॉर्थ से ही फायदा उठा लें।
अच्छा, देखा जा रहा है कि सोशल मीडिया से लेकर के तमाम आ, समाज में चीज़ आ रही है कि शाहीन एकेडमी का ऐसा ऐसा इदारा है जो एजुकेशन को लेकर के बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है, इसकी वजह क्या है?
उसकी वजह क्वालिटी है ना। मैंने बताया ना कि शाहीन कोचिंग कल्चर को फॉलो नहीं करता। शाहीन का जो कॉन्सेप्ट है, है ना, वो सिंगल बैच का है। जब कोचिंग कल्चर नहीं होगा तो बच्चों को क्वालिटी मिलेगी। Nine to six nine hours की सिंगल बैच को फैकल्टीज की फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी, तो एजुकेशन में क्वालिटी बढ़ेगा और रिजल्ट ओरिएंटेड होंगे वो।
ठीक है। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम मरगूब रहमान है।
रहमान जी, हमारा एक सवाल ये है कि जो मदरसे में जो तालीम हासिल करते हैं और एजुकेशन बाहरी दुनिया की जो एजुकेशन हासिल करते हैं जैसे इंग्लिश मीडियम से, उनकी सैलरी में और मदरसे से जो तालीम हासिल करते हैं उनकी सैलरी में बहुत डिफरेंस रहता है, ऐसा क्यों होता है?
देखिए, स्कूलिंग सिस्टम जो है वो अपना पूरा फ़ीस के ऊपर बेस्ड होता है और मदरसे का जो एजुकेशन सिस्टम है वो डोनेशन के ऊपर बेस्ड होता है। तो ज़ाहिर है सैलरी में डिफरेंस रहेगा और फिर मदरसे वालों के पास जितना आता है वो कोशिश करते हैं अपने स्टाफ को देने की, और स्कूल वाले जो है बच्चों से उतना ले लेते हैं, तो इसलिए वो उनका अपना अपना सिस्टम है, कौन किसको कितनी सैलरी देता है वो उनका अपना मसला है।
शाहीन अकेडमी इसी के चलते मदरसा प्लस ओपनिंग की है, शुरू किया है या कर रहे हैं, तो ये इसमें क्या मतलब और चीज़ें जो है पढ़ाई जाएंगी या पढ़ाई दी पढ़ाई जा चुकी हैं, इसके ऊपर बताइए।
मदरसा प्लस एक एजुकेशनल मोमेंट है जिसके मुल्क भर में फिफ्टी प्लस सेंटर चल रहे हैं ऑल ओवर इंडिया, अलग अलग स्टेट में। वहाँ पर मदरसे के अंदर ड्रॉप आउट्स बच्चों को, स्कूल ड्रॉप आउट, मदरसा ड्रॉप आउट या जनरल ड्रॉप आउट बच्चों को मदरसे के अच्छे माहौल में रखकर एटीन मंथ में टेंथ कराने का हम लोग स्टार्ट किए हैं, जो अल्हम्दुलिल्लाह एक साल उसको हो गया है। इस साल के लास्ट में वो बच्चे टेंथ का एग्ज़ाम भी किए। उसके बाद फिर उनको कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इलेवन ट्वेल्थ में साथ साथ में नीट की और जे डबल ई की कोचिंग भी हम लोग कराएंगे इंशाअल्लाह।
यानी शाहीन अकेडमी शुरू से लेके आखिर तक पूरी तैयारी एजुकेशन के मामले में करा रहा है।
जी, शाहीन के अलग अलग कोर्सेज हैं, अलग अलग जो है उसके डिपार्टमेंट्स हैं, जिसमें इस वक्त मुल्क में जो सबसे ज़्यादा एक्टिव है, जिसके बारे में लोग बात कर रहे हैं, वो मदरसा प्लस है। और ऐसे ऐसे बच्चों को उसमें फ़ायदा हो रहा है जो कुछ नहीं जानते थे, जिनको पेन पकड़ना भी नहीं आता था या वो स्कूल जाके छोड़ दिए थे दो तीन चार क्लास पढ़ के, तो ऐसे बच्चों को मदरसे के माहौल में एटीन मंथ में, जिसमें सिक्स मंथ का फाउंडेशन कोर्स होता है, जिसको हम ए आई सी यू नाम दिए हैं, एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट, तो उसके बाद फिर एक साल की रेगुलर क्लासेस।
अच्छा, शाहीन अकेडमी की शुरू से लेके जो प्रक्रिया है, क्या आप उसको अच्छे से बता सकते हैं ताकि जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनको पता लगना चाहिए कि शाहीन में जाने के लिए, एडमिशन लेने के लिए हमें शुरू से क्या करना पड़ेगा?
मदरसा प्लस के बारे में मैंने आपको बताया, लेकिन शाहीन का स्कूलिंग सिस्टम भी है जो नर्सरी क्लास से शुरू होता है और उसके लिए हमारा जो कैंपस है वो बीदर कर्नाटका में है, जो हैदराबाद के करीब होता है। और इसी तरह शाहीन के शोबा हिफ्ज़ भी है, जिसमें हिफ्ज़ के साथ साथ तीन से चार साल में बच्चों को असरी तालीम भी पढ़ाते हैं और फिर उसके बाद उन हाफिज़ बच्चों को मेडिकल फील्ड के लिए और इंजीनियरिंग फील्ड के लिए या ग्रेजुएशन के लिए भी तैयार करते हैं।
उनकी फ़ीस वगैरह का क्या इंतज़ाम है?
हाफिज़ बच्चा अगर होता है तो किसी भी डिपार्टमेंट की जो फ़ीस होती है वो फिफ्टी परसेंट ऑफ हो जाती है, लेकिन इसके अलावा अगर वो और भी मुस्तहिक है और भी उसको ज़रूरत है तो उसमें मज़ीद गुंजाइश हो जाती है और यतीम बच्चों के लिए और बिल्कुल गरीब बच्चों के लिए फ्री एजुकेशन होती है।
अच्छा, अलग से स्कॉलरशिप वगैरह का कुछ है?
स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम हम लोग लेते हैं, जो बच्चे स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम जो है क्वालिफाई करते हैं, उसको अचीव करते हैं, उनको स्कॉलरशिप भी दी जाती है। अभी हमने दिसंबर में ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को मुल्क की पैमाने पर स्कॉलरशिप का एक एग्ज़ाम कंडक्ट किया था, जिसमें पंद्रह हज़ार के करीब स्टूडेंट ने जो है वो अप्लाई किया और एग्ज़ाम लिखे। उसमें जितने हमारे रैंकर अचीवर और मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के जो बच्चे हैं उनको हम स्कॉलरशिप देंगे इंशाअल्लाह।
और।